वेलकम डियर स्टुडेंट्स मैं जयश आप सबका मेरे यूटूब चैनल जयश पाथफाइंडर वेटो सक्सेस में आपका स्वागत करता हूँ जवारन ओदे विद्याले एंटरंस एक्जाम क्लास 6, क्लास 9 और क्लास 11 की सभी महत्वपूरुन जानकरी जानने के लिए आज ही मेरे यूटूब चैनल जयश पाथफाइंडर को सबस्क्राइब करें और वीडियो क्लास पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और वीडियो को अंत तक देखिए चले तो स्टार्ट करते हैं जवार नवो देविद्यले एंटरंस एक्जाम 20-22 क्लास 6 का आज का वीडियो क्लास आज की वीडियो क्लास में मैं आपको मैथेमाटिक्स के कुछ शॉर्ट ट्रिक्स बताने वाला हूँ ये चैप्टर, सेकंड चैप्टर है माथेमाटिक्स का नवो देविद्यले एंटरंस एक्जाम के सिलाबस का that is 4 fundamental operations on whole numbers 4 fundamental operations on whole numbers इसी का एक portion है divisibility of test divisibility of test मतलब 1 का divisibility test, 2 का divisibility test, 3 का divisibility test हमें exam में questions पूछे जाते हैं, numbers दिये होते हैं और उन numbers को किस numbers से complete division होता है, ये पूछे जाता है कभी-कभी तो साथ में हमें 4,4,3,3 numbers एक साथ में पूछे जाते हैं कि ये 3 numbers से इस number को division होता है क्या तो इसी लिए mathematics के इस second chapter के divisibility test की कुछ short tricks में आपको बताना चाहूँगा ये short tricks आपको exam के लिए बहुत ही important है अगर ये short tricks के उपर question आ जाता है तो आपको within a second उस question का answer solve करना आना चाहिए तो इसी लिए आज का ये video class जो है वो mathematics के divisibility test के short tricks के उपर आधारित है तो चलिए students और देखते हैं आज की video class के जो short tricks है सबसे पहले सबसी first short trick देखते है हमारी ये सबसे first short trick है divisibility test की यहाँ पर ये short trick है if a number is made by writing a digit six times then the number is divisible by 7, 11 and 13 अगर हम किसी number को six times लिखते है अगर हम किसी number को six times लिखते है मतलब write करते है तो वो number 7, 11 and 13 से completely divisible होता है मतलब six times लिखते है या फिर six times write करते है मतलब अगर suppose हमने यहाँ पर six ले लिया यहाँ पर हमने six ले लिया और six को six बार write कर लिया six को six बार write करने के बाद में वो six digit number बन जाएगा वो six digit number 7, 11 and 13 से completely divisible होगा यही है हमारी सबसे first short trick सबसे first short trick क्या है हमारी if a number is made by writing a six digit number ठीक है if a number is made by writing a digit six time मतलब वो six digit number हो जाएगा लेकिन सभी digits सेम चाहिए अगर हम उस number में five लिख रहे है तो totally वो six digit number completely five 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 का चाहिए तभी वो number seven, 11 and 13 से completely divisible होगा अब यह हो गया short trick का theoretical portion अब इस short trick का हम mathematical practical portion देखेंगे example के थूँ so example हमारा है सबसे first example that is 88888888 यहाँ पे हमने 8 यह digit यूज किया है और 8 को as per trick six times write किया है मतलब six time लिखा है तो हमारा यह number क्या हो जाएगा 88888888 तो मतलब जो कोई भी हम number लेते हैं तो उसको हमें six time लिखना है मतलब six time write करना है तो हमारा यह number हो जाएगा 8888888 तो हमने test में क्या दिखा मतलब हमने trick में क्या लिखा कि यह अगर number है तो इसको 7, 11, 13 से completely division होता है तो अगर हमें इस type का question पूछा जाता है एक्जाम में इस type का number आता है फिर चाहे उसमें eight हो चाहे उसमें six हो चाहे उसमें two हो चाहे उसमें four हो कोई भी digit रहेगा तो भी चलेगा लेकिन सभी के सभी digit same चाहिए उके equal digits चाहिए अगर four हो तो complete four चाहिए two हो तो complete two चाहिए students तो वो number 7, 11, 13 से completely division होगा completely divisible होगा तो यहाँ पे अगर हम इस number को seven से complete division करना चाहेंगे मतलब हमें check करना होगा ना कि short trick work कर रही है या नहीं कर रही है तो हम इस number को seven से division करेंगे सो seven से division करने के बाद में हमारा जो remainder आता है वो remainder आता है zero तो जब कभी भी division करने के बाद में remainder zero आता है तो मतलब वहाँ पे हमारा division complete हो रहा है 7 से यहाँ पे 888,888 को complete division हो रहा है और हमारे यहाँ पे quotient आता है यहाँ पे हमारा quotient आता है 126,984 ओके students, अब हम इसको 11 से भी division करके देखते है 11 से complete division होता है या नहीं होता है आए इसी number को हम 11 से भी division करेंगे सो 11 का table सबको आता है और सबको पता है कि 11,88 होता है सो obviously 11 से इस number को तो complete division होना ही होना है सो 11 से 8,88,888 को complete division होता ही है 101% तो remainder आता है हमारा 0 और हमारा quotient आता है 80,808 अब हमारा बज गया last number 13 13 से भी इस number को complete division होता है या नहीं होता ही हम चेक करेंगे सो 8,88,888 को अगर हम 13 से division करते है तब भी 13 से भी इस number को complete division होता है क्योंकि remainder हमारा 0 आता है और हमारा quotient आता है 68,376 यहाँ पे मैंने already division करके देख लिया है और directly मैं आपको यहाँ पे values बता रहा हूँ अगर आपको students doubt है तो यहाँ पे आप तुरंत यहाँ पे video pause करके 13 से 8,88,888 को divide कर सकते है आपका remainder 0 आएगा आपका quotient 68,376 आएगा तो यहाँ पे हमारी जो first short trick थी वो short trick थी हमारी कि अगर हम किसी digit का use करके उसको 6 times लिखते है 6 times write करते है तो हमारा जो 6 digit वाला number बन जाएगा वो 6 digit वाला number definitely 7,11 और 13 से completely divisible होता है अब हम देखेंगे next short trick so next short trick क्या है हमारी second number की short trick है हमारी if a number is made by writing a 2 digit number 3 times then the number is divisible by 7 and 13 अगर हम किसी 2 digit number को 3 times लिखते है suppose मैंने 2 digit number ले लिया 12,12,12 तो 12 को हम 3 times लिखेंगे 12,12,12 तो यह हो गया हमारा 6 digit number जिसमें 12,12,12 3 times है तो ऐसा number अगर हमें exam में पूछा जाता है तो definitely वो number 7 और 13 से completely division होता है divisible होता ही है तो चलिए हम example solve करते है तो हमने यहाँ पे example ले लिया है 93 का 93 लिया है और 93 को हमने 3 times write किया है 93, 93, 93 तो यह हमारा number क्या हो गया 9,39,393 तो अगर इस number को हम 7 से division करते है तो यह 7 से completely divisible है अगर हम 13 से भी करते है तो 13 से भी completely divisible है अब यह number इस type का number जो हम 2 digit number लेते है और उसको 3 times लिखते है वो number 11 से divisible नहीं होता है वो only and only 7 और 13 से divisible होता है ठीक है तो यहाँ पर अगर हम 7 से 9,39,393 को division करते है तो remainder 0 आता है और quotient आता है हमारा 1,34,199 तो students आप division परफॉर्म कीजिए आपका answer भी same आएगा साथी साथ इस number को 11 से नहीं होता है complete division यहाँ पर 13 से completely divisible है यह number ओके तो यहाँ पर हमारा remainder आता है 0 और हमारा quotient आता है 72,261 आप इस वीडियो पर विश्वास ना करे यहाँ पर आप इसका division कम्प्लीटली करे जब आपका remainder 0 आएगा और quotient सेम आएगा तभी ही आप इस short trick पर भरोसा कीजिए और इसको exam में अपनाईए अब हम देखते हैं हमारी next short trick that is third number short trick और यह हमारी आज की video class की short trick के video class की last short trick है तो यह short trick क्या है हमारी if a number is made by repeating a three digit number two times then the number is divisible by again seven, eleven and thirteen मतलब यहाँ पर हमें कोई भी three digit number लेना है और उसको two times लिखना है suppose मैंने three digit number ले लिया one था one hundred and eleven तो one hundred and eleven को मैं two times लिखूंगा one hundred and eleven one hundred and eleven मतलब हमारा जो number बन जाएगा वो six digit बन जाएगा और वो बन जाएगा one lakh eleven thousand one hundred and eleven तो यह number हमारा definitely seven, eleven और thirteen से divisible होगा क्योंकि यह हमारी short trick है okay students तो इसको हम perform करते हैं तो यहाँ पे मैंने एक number ले लिया example में 973 973 973 को हमने इस trick में two times यूज़ करना है तो हमारा जो number बन जाएगा वो बन जाएगा nine lakh seventy three thousand nine hundred and seventy और यह number seven, eleven और thirteen से completely divisible है यह हमारी short trick हमें बताती है तो हम division करके देखेंगे nine lakh seventy three thousand nine hundred and seventy three मतलब 973, 973, two times लेने के बाद में हमारा जो number बना है उस number को हम seven, eleven और thirteen से division करके देखेंगे remainder zero आना चाहिए तभी ये trick काम करेगी तो remainder हमारा zero आता है division करने के बाद में और हमारा quotient आता है one lakh thirty nine thousand one hundred and thirty nine students यहाँ पे आपने division completely करके देखना है आपका remainder zero आना चाहिए आपका quotient one lakh thirty nine thousand लेकिन हमारा जो number है वो number हम ले लेंगे eleven, eleven से हम इस number को divide करके देखेंगे जो कि हमने लिया था three digit number उसको two times हमने write किया था three digit number हमारा कौन सा था 973, 973 973, 973 973, 973 मतलब 973,973 को अगर हम eleven से division करते हैं तो हमारा definitely remainder zero आता है और हमारा quotient आता है 88,543 आपने ये division करके देखना है आपका answer सेम आएगा और हमारा last में जो number बज गया है वो number बज गया है 13 13 से भी हम अगर इस number को complete division करते हैं तो यहाँ पे हमारा remainder zero आता है और हमारा quotient आता है 74,921 मतलब यहाँ पे ये जो three short tricks है वो पूरी तरीके से fulfill होती है पूरी तरीके से work करती है अगर इस तरीके के आपको questions आते है exam में इस तरीके के numbers आपको exam में पूछे जाते हैं तो आपने उस number को अच्छे तरीके से concentrate करके देखना है या तो वो number six times same number तो नहीं है या तो वो number three times two digit number तो नहीं है या तो वो number two times three digit number तो नहीं है अगर ऐसा है तो उस number को 7, 11, 13 से division होता है 11 और 7 से complete division होता है 7, 11 और 13 से complete division होता है ओके students तो students ये था आज का video class जो की बहुती small video class था बहुती छोटा video class था ये video class second chapter 4 fundamental operation का जो एक portion है test of divisibility उसके short trick के उपर depend था ओके students ये short trick अगर आपको समझ में आई होगी तो please video को like कर दीजे फिर भी अगर किस student को इस short trick में कोई doubt होगा या फिर कोई confusion होगा या फिर कोई queries होगी तो वो मुझे comment box में comment करके अपने doubts, अपने questions, अपनी queries पूछ सकते हैं मैं आपके doubts, questions और queries के comment box में reply करके answer जरूँ दूँगा आज का ये short trick का वीडियो क्लास अगर आपको अच्छा लगा हो useful लगा हो, informative लगा हो तो please video को like कर दीजे साथी साथ video को share भी कर दीजे और इसी तरीके के mathematics के different chapters के short tricks के video lectures के लिए मेरे चैनल जयश pathfinder को subscribe कर दीजे thank you students